नमस्कार, तो आज हम बात करने वाले हैं उस बारे में जिसके लिए आप सदियों से इंतजार कर रहे थे। तो देखिए, काफी टाइम से हमारे जो footballfans एक चीज कह रहे थे, सैफ में रहने से नहीं होगा, यहां रह के तो ना हो पाएगा जो हम अचीव करना चाहते हैं। Because एक कहावत है, लंगड़े घोड़ों के साथ रेस में दौड़ोगे तो आप ही जीतोगे, क्योंकि लंगड़े घोड़े तो जीतने से रहे, अच्छा घोड़ा रहेगा जीत जाएगा। तो आपको जो है वो रेस वाले घोड़ों के साथ भागना पड़ेगा भैया, अच्छे घोड़ों के साथ, ठीक है। तो वही अब all India football federation finally सोच लिया है, विचार कर लिया है और जा रहा है उस ओर। तो बहुत ही शानदार काम ऑल इंडिया football फेडरेशन की तरफ से कि हम जो है फाइनली CAFA जो है सेंट्रल एशियन football एसोसिएशन जो है, जिसमें आपको पता है बड़ी बड़ी दिग्गज टीमें खेलती है, उसके साथ हमने MoU साइन कर लिया है। तो देखिए, पहले भी ये बातें चल रही थी कि CAFA से इन्विटेशन वगैरह की हमारी यूथ टीम्स वहां पे खेलने वाली थी, पहले ही बातें चल रही थी, लेकिन क्या थी कि वो बात हवे में थी। अब वो बात ऑन पेपर आ गई, तो जब चीजें ऑन पेपर हो जाती है then वो चीजों का कोई जो है ना वो चीजें एग्जिस्ट करती है। तो अभी जो है हम फाइनली ऐसा बोल सकते हैं कि हम CAFA में खेल सकते हैं, because अब जो है MoU साइन हो चुका है। तो बहुत ही शानदार फैसला ऑल इंडिया football फेडरेशन का, सबसे पहले तो तारीफ होना चाहिए कि एक, एक स्टेप लिया उन्होंने। अब इस MoU के अंदर भी काफी सारी चीजें जिसके ऊपर फोकस किया जाएगा। सबसे पहला है यूथ football. तो हमारी जितनी भी यूथ टीम्स हैं, सारी टीम्स वहां के CAFA के जितने भी टूर्नामेंट्स होते हैं, वुमेन्स के, मेंस के, सब में पार्टिसिपेट करेगी। सबसे सही चीज यही है। मैं सीनियर के हिसाब से तो सोचता नहीं, पहले यूथ, क्योंकि आप बेस तैयार करते जाएंगे, आपका ऊपर का माला अपने आप स्ट्रांग होते जाएगा, because base strong है। तो आप यूथ के लिए सबसे मेन आपका फोकस यूथ होना चाहिए, और यूथ सबसे मेन फोकस रखा गया है इस CAFA के MoU में। सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी। दूसरा womensfootball, तो सीनियर womensfootballteam जो है वो भी इसमें पार्टिसिपेट करेगी, और जो यूथ football है हमारी वुमेन्स की वो भी इसमें पार्टिसिपेट करेगी CAFA के टूर्नामेंट्स में। इसके बाद है कोचिंग के ऊपर भी जो है वो फोकस किया गया है कि कोच एजुकेशन कैसे Iran, Uzbekistan, कैसे ये लोग अपने प्लेयर्स को डेवलप कर रहे हैं, हम क्यों नहीं कर पा रहे हैं। तो ये चीजें जो है बारीकी समझेंगे इस MoU के दौरान। तो वहां के, हो सकता है वहां के कुछ कोचेस कभी यहाँ विजिट करें, हमारे कभी कुछ कोचेस वहां पे वर्कशॉप के लिए जाएं। तो इस तरह की चीजें आपको देखने को मिल सकती है, जो कि बहुत अच्छी बात है, because player बनाएगा कोच, तो कोच को सबसे पहले स्ट्रॉन्ग करना है हमको, कोच को अच्छे करना है, शानदार कोचेस चाहिए ताकि वो प्लेयर्स बना सके। इसके बाद एक और चीज जिसके ऊपर बिल्कुल फोकस होना हुआ है रेफरिंग, because आपको पता है हमारे रेफरी किस तरह से काम कर रहे हैं भाई, कुछ भी दे रहे हैं, अंधाधुंध रेफरी, मतलब अंधी में, अंधी में चल रही है रेफरिंग। तो ये भी है कि हो सकता है जैसे कि देखिए CAFA के जो कुछ रेफरीज है, हो सकता है हमारे यहाँ आ पाए, या हमारे जो कुछ रेफरीज है वो CAFA में टूर्नामेंट्स वगैरह में ऑफिशिएट करने जाएं। तो इस तरह का MoU के दौरान जो चीजें हो सकती है, इस तरह से चार चीजों पे मेनली फोकस किया गया है। और सीनियर टीम की बात करें तो सीनियर टीम इन्विटेशन पे वहां पे खेल सकती है बिल्कुल। और एक और चीज हो सकता है कि CAFA से एक MoU साइन होने से जो फ्रेंडलीज होते हैं, फ्रेंडलीज के लिए वहां की जो कंट्रीज है उनकी कंट्रीज से हमारे मैचेस इजीली अब हमको मिल सकते हैं, जो कि अच्छी बात है, because हमको जो हमारे सैफ कंट्रीज के ऊपर रिलाई नहीं होना पड़ेगा कि हाँ कोई नहीं है भाई तो नेपाल से फ्रेंडली खेल लो ना, भाई हम उधर जाके फ्रेंडलीज खेल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
कितनी अच्छी बात है। तो ये ये जो चीजें हो रही है ना, ये अच्छी बात है। और जैसे कि आपको पता है कि CAFA में कौन सी कंट्रीज आती है भाई, Afghanistan football team, Kyrgyzstan football team, Turkmenistan football team, Tajikistan football team, Uzbekistan की football टीम और सबसे भयंकर Iran की football टीम वहां पे खेलती है। तो आप सोच सकते हैं सारी कंट्रीज डेवलपिंग उसमें चल रही है। मतलब Iran को आप हटा दो, Uzbekistan बहुत ही बहुत ही शानदार डेवलपमेंट चल रहा है। अदर जितने भी वहां पे और कंट्रीज है, और जब से अफगानिस्तान में वहां पे जुड़ी है तो अफगानिस्तान की football, हालांकि उन्होंने बाहर के प्लेयर्स बुला लिए, लेकिन फिर भी अगर देखेंगे अदर कंट्रीज को, भाई एक अलग लेवल पर डेवलपमेंट चल रहा है वहां का। तो उन लोगों के साथ जब हम खेलेंगे तो ग्रोथ वाली टीम्स है वो जो ग्रोथ पकड़ रही है, तो हम भी उस रस्सी के ऊपर चढ़ जाएंगे जिसके ऊपर वो चढ़ के चल रहे हैं। अब देखिए इसमें सीनियर टीम के हिसाब से ज्यादा फोकस नहीं है अभी, अभी फिलहाल में। इसमें पहला फोकस है यूथ football, womensfootball, ठीक है। सीनियर टीम्स का भी इन्विटेशन इसमें आएगा, लेकिन अभी फिलहाल जो फोकस है वो यूथ football है, जो पहले भी कहा गया था कि यूथ football पे फोकस करना है पहले। अब देखिए इसमें जो डोमिनेशन है भाई, Iran का मेंस football में CAFA में डोमिनेशन चलता है और womensfootball में Uzbekistan का डोमिनेशन चलता है। ये वहां पे एक सिंपल सी चीज है। तो अभी हमको वहां पर दोनों टाइप का कंपटीशन मिलने वाला है। मेंस football के लिए भी एकदम हाईएस्ट लेवल का कंपटीशन है हमारे पास Iran, because her bar world cup खेलती है, जायंट, एशियन जायंट, तो उनके अगेंस्ट हमको वहां पे खेलने को मिलेगा। हमारी यूथ टीम्स का है, सीनियर टीम्स का है, वुमेन्स टीम्स का है। मतलब वुमेन्स टीम के हिसाब से तो Uzbekistan ज्यादा टफ है, लेकिन फिर भी और अदर कंट्रीज वहां पर डेवलप हो रही है हर, मतलब वुमेन्स मेंस दोनों में। तो इससे आप समझ सकते हैं कि ये MoU जो है कितना बेनिफिट देने वाला है। कभी हमको प्रिपरेशन कैंप करना है, CAFA में चले जाओ, वहां की कंट्रीज, वहां के क्लब्स के साथ फ्रेंडलीज खेल लो, इजी है, है ना। तो ये चीजें हमको फायदा देने वाली CAFA में ज्वाइन करने से, जो कि हमारी ग्रोथ के लिए अच्छा है, सीनियर टीम की ग्रोथ के लिए अच्छा है, यूथ football की ग्रोथ के लिए अच्छा है, अदर पूरा ओवरऑल football, indianfootball. अब देखिए आपके सामने कितने एमओयूज आपको दिखाई दे रहे हैं। हमारा सऊदी के साथ भी MoU है, तो सऊदी के साथ MoU होने से हमारा क्या फायदा हो सकता है भाई, हम वहां पे जो हमारे प्रिपरेशन कैंप के लिए जा सकते हैं, एक। दूसरा, हम वेस्ट एशियन football फेडरेशन जो है उनके टूर्नामेंट्स में भी इनवाइट किए जा सकते हैं थ्रू सऊदी अरेबिया, because उधर का किंग तो सऊदी अरेबिया है, तो उधर भी हम जा सकते हैं, हमारे पास एक, एक फायदा हुआ है। सेकंड ही हमारे पास कतर का MoU भी है, तो कतर में भी हम प्रिपरेशन के लिए जा सकते हैं। कतर के यहाँ फ्रेंडलीज खेलते हैं, मतलब ऑलरेडी खेल भी चुके हैं, तो कतर का भी हमारे पास ऑप्शन है। अब एक और ऑप्शन खुल गया CAFA का, तो CAFA तो पूरा जोन मिल गया हमको, पूरा रीजन मिल गया, मतलब Iran जा सकते हैं, Uzbekistan, भाई पूरा CAFA मिल गया ना। तो सोचो कितना फायदा है। तो ये, ये बहुत ही सही चीज है। अब मैं इसमें एक और चीज चाहता हूं, इसमें एक और चीज ये हो जाए कि हमारे जो प्लेयर्स हैं अगर वहां की लीग्स में साइन कर पाए, ऐसा कुछ भी हो जाए, ये मैं चाह रहा हूं कि Uzbekistan लीग्स में जैसे वुमेन्स प्लेयर में हमारी डांगमी ग्रेस गई थी, तो हम वहां की सीनियर जो मेंस लीग है उसमें अगर हमारे प्लेयर्स को, जैसे आपने देखा होगा वियतनाम वगैरह का कुछ कॉन्ट्रैक्टेड टाइप का चलता है जापान वगैरह के साथ, आपने देखा ना ये aiff कंट्रीज का, ये जो एशियन football फेडरेशन वाली कंट्रीज है इनका, तो ऐसा कुछ हमारा भी इनके साथ हो कि हमारे जो प्लेयर्स है, देखो सीनियर टीम खेलेगी, टूर्नामेंट्स खेलने जाएंगे, वो एक अलग चीज है, उससे एक है कि हमारी टीम को एक स्ट्रांग ओपोनेंट्स वहां पे वो मिलेंगे। लेकिन अगर आप सोचिए हमारे प्लेयर्स को वहां पे क्लब साइनिंग में अगर हेल्प मिले, ये मैं चाहता हूं, ये इस टाइप के MoUs भी होना चाहिए कि हमारे प्लेयर्स वहां की लीग में चले गए। तो ऐसा भी कुछ अगर हो फ्यूचर में भी इसके बारे में सोचा जा सकता है। अभी फिलहाल ऐसा कुछ नहीं है। अभी तो youth football, womensfootball, coach education और रेफरिंग, इनके ऊपर फोकस है और बाद में और भी चीजें हो सकती है। जैसे जैसे इन चीजों में हमको सक्सेस मिल जाएगी या म्यूचुअल जब चीजें होती है ना, तो दोनों को जब अगर फायदा होता है तो और भी चीजें आगे बढ़ती है। तो ऐसा कुछ दोनों को म्यूचुअल मतलब फायदा होगा तो और भी चीजें आपको देखने को मिल सकती है। मे बी साइनिंग्स वगैरह भी आपको देखने को मिल सकती है, because देखो उनके प्लेयर्स हमारे यहाँ साइन होते ही है, लेकिन हमारे भी प्लेयर्स उनके यहाँ साइन होने लग जाए, then काम की बात है ना, then तो MoU का सक्सेस वो मिल गया हमको। तो चलिए आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे, आपको कितनी खुशी हुई इस बात से? मुझे तो बहुत खुशी हुई क्योंकि देखिए पहले से भी इसके ऊपर चर्चा चल रही थी, डिस्कशन चल रही थी, लेकिन फाइनलाइज नहीं हुआ था। लेकिन अभी फाइनल हो गया कि हम CAFA में जो है ऐसा इन्वाइटी जो है आप खेल सकते हैं, वो हमको बुलाएंगे ऑब्वियसली because MoU sign हो चुका है। काफी सारी चीजों के ऊपर हम साथ में काम करने वाले हैं जो कि indianfootball की ओवरऑल ग्रोथ के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होने वाला है। आपके क्या थॉट्स है इसके ऊपर आप जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। और इसी तरह आप indianfootball को सपोर्ट करते रहिए क्योंकि बहुत सारी अच्छी अच्छी चीजें आपको आगे और देखने को मिलने वाली है। बाकी जो नीचे स्टेट लेवल पे जो काले कारनामे होते हैं उसके बारे में तो हम बात करेंगे, उनको भी सुधारेंगे एक दिन, वो भी सुधरेंगे एक दिन, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन वही है, साथ ही हाथ बढ़ाना, मिलके हाथ बढ़ाना तो ही होगा, ठीक है। इसलिए आप मिलके भारतीय football को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।